Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter Everyday. Dear friends, आज की क्लास B.Ed 2nd Year के स्टूडेंट्स के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली क्लास है, क्योंकि इसमें मैंने बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक दूरस्थ शिक्षा की बात की है। ठीक है, आपको पता है कि कानपुर यूनिवर्सिटी की अगर हम बात करें तो इसमें जो B.Ed फर्स्ट ईयर में, अ, स्टूडेंट आए हैं उनका तो सेमेस्टर वाइज एग्जाम हो गया, लेकिन B.Ed 2nd Year में जो स्टूडेंट्स आए हैं उनके, अ, पाठ्यक्रम में कोई चेंजिंग नहीं है, उनके करिकुलम में कोई बदलाव नहीं है। जिस प्रकार से आपका पेपर होता आया है उसी प्रकार से पेपर आपका होगा। ठीक है, तो आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आप अपनी तैयारी कंटिन्यू करते रहिए। ठीक है, अगर आप टेट सीटेट की तैयारी कर रहे हैं तो वो भी पढ़ते रहिए, लेकिन साथ-साथ में जो B.Ed की क्लासेस आपको मैं प्रोवाइड करा रहा हूं उनको भी पढ़ते रहिए, ताकि बाद में सिलेबस एकदम से ज़्यादा ना हो जाए। ठीक है, वैसे अगर थोड़ा-थोड़ा कंप्लीट करते रहेंगे तो सिलेबस कंप्लीट होता रहेगा। ठीक है, क्योंकि सिलेबस भी बहुत ज़्यादा होता है, कंप्लीट करना बाद में दिक्कत हो जाती है। तो इस प्रकार से हम और जो है कोर्स कंप्लीट होता रहे हमारा। चलिए शुरू करते हैं आज की बेहतरीन क्लास। देखिए, B.Ed 2nd Year की बात करते हैं और टॉपिक है, ये आपकी क्लास नंबर 10 है। इससे पहले 9 क्लास कंप्लीट हो चुकी है, अगर आपने उनको नहीं देखा है तो उनको देख लीजिएगा। ठीक है, और हाँ, कानपुर यूनिवर्सिटी में B.Ed 2nd Year में ये जो टॉपिक है वो पेपर 1 में है। ठीक है, पेपर 1 में है। पेपर 1 आपका क्या है, भारत में शिक्षा व्यवस्था का विकास, ये आपका पेपर फर्स्ट है B.Ed 2nd Year में। चलिए, दूरस्थ शिक्षा होती क्या है, बहुत डीपली जानेंगे समझेंगे। दूरस्थ शिक्षा जैसा कि नाम से ही स्पष्ट होता है, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट होता है, दूर से दी जाने वाली शिक्षा है ना। दूरस्थ शिक्षा नाम से ही पता चल रहा है भाई कि दूर से दी जाने वाली शिक्षा, ऐसी शिक्षा जो दूर से दी जाती है, अर्थात, अर्थात क्या, देखिए, दूरस्थ शिक्षा वह शिक्षा है जिसमें शिक्षा देने वाले और शिक्षा प्राप्त करने वाले के बीच दूरी बनी रहती है। सबसे सीधा और सरल एग्जाम्पल है जैसे मैं और आप, आप पता नहीं कहाँ बैठे हो, मैं भी पता नहीं कहाँ बैठा हूँ, उसके बाद भी मैं आपको शिक्षा दे रहा हूँ, उसके बाद भी हम आपके बीच में पठन पाठन का कार्य चल रहा है, शिक्षा का आदान प्रदान चल रहा है। यही दूरस्थ शिक्षा का सबसे अच्छा उदाहरण है। और आजकल दूरस्थ शिक्षा यानी कि आप देख लीजिए इंटरनेट, यूट्यूब है ना, ये सब क्या है, ऑनलाइन क्लासेस क्या है, ये सब, ये सब दूरस्थ शिक्षा का उदाहरण है। ये सब दूरस्थ शिक्षा है। मैं आपको शिक्षा प्रोवाइड करा रहा हूं, ये दूरस्थ शिक्षा है। आप कहीं हैं, मैं कहीं हूं, ये दूरस्थ शिक्षा है। दूरस्थ शिक्षा वह शिक्षा है जिसमें शिक्षा देने वाले और शिक्षा प्राप्त करने वाले के बीच दूरी बनी रहती है।
दूरस्थ शिक्षा शिक्षा के क्षेत्र में एक आंदोलन है। दूरस्थ शिक्षा क्या है? शिक्षा के क्षेत्र में एक प्रकार का आंदोलन है जिसका उद्देश्य है शिक्षा को सभी तक पहुंचाना। जिसका उद्देश्य क्या है? शिक्षा को सभी तक पहुंचाना, घर घर जन जन तक पहुंचाना, हर घर पहुंचाना, हर एक व्यक्ति तक पहुंचाना, है ना। ये दूरस्थ शिक्षा का उद्देश्य है। चलिए बहुत ही बढ़िया तरीके से और बहुत ही इजी लैंग्वेज में समझेंगे। किसी भी समाज में व्यक्ति के निरंतर विकास के लिए भी आवश्यक है कि उसे समाज, देश या राष्ट्र में रहने वाले सभी व्यक्ति शिक्षित और जागृत हों। भाई किसी भी समाज का डेवलपमेंट कब हो सकता है? जब उस समाज के, उस देश या राष्ट्र के हर एक व्यक्ति शिक्षित होगा, जागृत होगा, जागरूक होगा, वेल एजुकेटेड होगा, तभी उस देश का विकास संभव है, उस समाज का विकास संभव है, उस परिवार का समाज, उस परिवार का विकास संभव है, राष्ट्र का विकास संभव है। किस पर? व्यक्ति के शिक्षित होने पर। आज कंट्री कितना आगे बढ़ रहा है, देश कितना आगे बढ़ रहा है, है ना, दुनिया कितना आगे बढ़ गई, किसका है ये, ये क्या है? ये सब शिक्षा का, शिक्षा है। शिक्षा के विभिन्न स्वरूपों, जैसे औपचारिक शिक्षा हो गई, अनौपचारिक शिक्षा हो गई, निरौपचारिक शिक्षा हो गई, इनमें से जो दूरस्थ शिक्षा है ये जो है निरौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत आती है। दूरस्थ शिक्षा किसके अंतर्गत आती है? निरौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत आती है। औपचारिक शिक्षा और अनौपचारिक शिक्षा, ठीक है। एक होती है निरौपचारिक शिक्षा, तीन शिक्षा होती हैं जिनमें अगर पूछ ले कि दूरस्थ शिक्षा किसका उदाहरण है, तो दूरस्थ शिक्षा निरौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत आती है। दूरस्थ शिक्षा निरौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत आती है, ठीक है। चलिए इतनी बात समझ में आ गई, बढ़ते हैं आगे। ओके, देखिए यह शिक्षा औपचारिक और अनौपचारिक शिक्षा के बीच की होती है। जो दूरस्थ शिक्षा है यह औपचारिक और अनौपचारिक शिक्षा के बीच की होती है। कौन? दूरस्थ शिक्षा, ठीक, ठीक है। औपचारिक और अनौपचारिक के बीच आती है निरौपचारिक। इसमें ना तो औपचारिक शिक्षा की तरह सब निश्चित होता है। भाई औपचारिक शिक्षा में तो सब कुछ निश्चित होता है, पाठ्यक्रम, समय, स्थान, सब कुछ, ठीक है। और ना ही अनौपचारिक शिक्षा की तरह सब अनिश्चित होता है। अनौपचारिक शिक्षा जो हमें कहीं से भी मिल जाती है, है ना, वो हमारी अनौपचारिक शिक्षा जिसके लिए ना समय निश्चित है, ना जो है जगह निश्चित है, ना पाठ्यक्रम निश्चित है, कुछ नहीं निश्चित होता है। यह शिक्षा उन लोगों के लिए एक वरदान है जो औपचारिक शिक्षा संस्थाओं में किन्हीं कारणवश अध्ययन नहीं कर सकते। औपचारिक शिक्षा कहाँ से मिलती है? विद्यालय से मिलती है, है ना। ये उन लोगों के लिए एक वरदान का जो है एक वरदान के रूप में है जो औपचारिक शिक्षा संस्थाओं में किन्हीं कारणवश अध्ययन नहीं कर सकते। भाई आपका कॉलेज कितनी दूर होगा आपके घर से? शायद कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनका कॉलेज बहुत दूर होगा, डेढ़ डेढ़ दो दो सौ किलोमीटर है, वो बेचारे कैसे कॉलेज जाएं? मैं यहाँ से क्लासेस प्रोवाइड करा रहा हूँ, वो अपनी शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, यानी कि विद्यालय ना जाकर के घर में उनको शिक्षा मिल रही है, है ना। तो ये उनके लिए एक वरदान है। मैं आपको क्लासेस प्रोवाइड करा रहा हूँ, ये आपके लिए एक वरदान है, है ना। तो ये क्या है, एक वरदान का काम करती है। कौन? दूरस्थ शिक्षा। बात समझ में आ गई? ठीक है, आ गई तो लाइक कर दीजिए, बिना लाइक किए आप लोग चले जाते हैं। देखिए, निर्धन और निर्जन क्षेत्रों व सुदूर स्थानों में रहने वालों तक दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से शिक्षा को जन जन तक पहुंचाया जा सकता है। जो गरीब घर, गरीब लोग हैं, गरीब परिवार हैं, निर्जन क्षेत्र जहां पे मतलब जो है ना कोई फैसिलिटीज़ हैं, कोई सुविधाएं नहीं है, विद्यालय स्कूल हैं नहीं, लोग कम पढ़े लिखे हैं, या दूर दूर स्थान है ना, वहां तक भी दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से शिक्षा को जन जन तक, घर घर तक पहुंचाया जा सकता है। किसके माध्यम से? दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से। दूरस्थ शिक्षा अनौपचारिक शिक्षा, जिसको हम नॉन फॉर्मल एजुकेशन कहते हैं, की आधुनिक प्रणाली है। ये जो है इसकी एक आधुनिक प्रणाली है। इसमें शिक्षक और छात्र का संबंध दूर का होता है। भाई हमारा आपका संबंध कहाँ का है? दूर का है, है ना। वह परस्पर रूप में बहुत कम मिलते हैं। भाई पता नहीं हम आप कब मिलेंगे, नहीं मिलेंगे, कोई पता ही नहीं है, है ना। तो बहुत कम मिलते हैं, ना के बराबर। ठीक है, चलिए, अगर आज आपने बढ़िया दूरस्थ शिक्षा पढ़ ली तो दोबारा आपको जिंदगी में कभी दूरस्थ शिक्षा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यह पत्राचार कोर्सेस जैसे करस्पॉन्डेंस कोर्सेस, संपर्क कार्यक्रमों, जनसंचार के साधनों आदि के द्वारा प्रदान की जाती। करस्पॉन्डेंस, करस्पॉन्डेंस का मतलब होता है पत्रों का आदान प्रदान। ठीक है भाई, अभी तो इंटरनेट का जमाना है, कोई पत्र का आदान प्रदान नहीं होता है। पहले पत्रों का आदान प्रदान होता था, संपर्क कार्यक्रम हो गए, जनसंचार हो गया, है ना। इन सब साधनों के द्वारा शिक्षा ये पहुंचाई जा सकती है, जाती है। ठीक है, पहुंचाई जाती है। अब देखिए, दूरस्थ शिक्षा में पत्राचार, गृह अध्ययन, मुक्त अध्ययन, मुक्त शिक्षण, परिसर मुक्त अध्ययन आदि ये सब सम्मिलित हैं। इस कारण दूरस्थ शिक्षा के लिए दूरस्थ अधिगम, जिसको हम डिस्टेंस लर्निंग भी कहते हैं, दूरस्थ अधिगम मतलब दूर से प्राप्त किए जाने वाला अधिगम, अधिगम का मतलब होता है सीखना। दूरस्थ शिक्षण यानी कि डिस्टेंस टीचिंग, मुक्त शिक्षा यानी कि ओपन एजुकेशन, मुक्त अधिगम यानी कि ओपन लर्निंग, पत्राचार अधिगम, करस्पॉन्डेंस लर्निंग, स्कूल के बाहर शिक्षा यानी कि आउट ऑफ स्कूल, Out of school, sorry, out of school आदि संज्ञा, आदि संज्ञा प्रयुक्त की जाती है। हम इसको क्या-क्या कह सकते हैं एक बार और देख लीजिए। जो इस कारण दूरस्थ शिक्षा के लिए दूरस्थ अधिगम, दूरस्थ शिक्षण, मुक्त शिक्षा, मुक्त अधिगम, पत्राचार अधिगम, स्कूल के बाहर शिक्षा आदि संज्ञा प्रयुक्त की जाती है। हम इसको क्या-क्या कहते हैं? डिस्टेंस लर्निंग कहते हैं, distance teaching, open teaching, sorry open education, open learning, correspondence learning, out of school education, ये सब कह सकते हैं, इसको कहते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट है हमारे सामने, दूरस्थ शिक्षा शब्द का प्रयोग सन 1982 से शुरू हुआ। कब शुरू हुआ? 1982 से शुरू हुआ। ठीक है, चलिए चलिए हाँ, दूरस्थ शिक्षा शब्द का प्रयोग सन 1982 से शुरू हुआ, जब चार दशक पुरानी, चार दशक पुरानी, चार दशक मतलब एक दशक मतलब 40, international council for correspondence education, जिसको हम आईसीसीई भी कहते हैं, उसने अपना नाम international council for distance education रखा। क्या रखा? International council for distance education, या फिर इसको हम आईसीडीई भी कहते हैं। और क्या हुआ कि ये जो बदलाव हुआ, ये जो परिवर्तन हुआ, इस परिवर्तन ने इस तथ्य को स्वीकार किया, एक्सेप्ट किया कि दूरस्थ शिक्षा मात्र मुद्रित शब्द तक सीमित नहीं है, अपितु इसके आगे बढ़ते हैं थोड़ा, देखिए, अपितु इसके अंतर्गत शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के लिए आधुनिक प्रौद्योगिकी के उपकरणों का प्रयोग भी सम्मिलित, जितने भी हम आधुनिक जो प्रौद्योगिकी के उपकरण हैं उनका जो यूज करते हैं, प्रयोग करते हैं, वो भी इसमें शामिल है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। बहुत ही बेहतरीन तरीके से क्लास मैं कंप्लीट कराऊंगा। दूरस्थ शिक्षा मूलतः ऐसे बालकों और प्रौढ़ों के लिए है जो जो प्रौढ़ हो जाते हैं, जो विभिन्न कारणों से नियमित रूप से औपचारिक शिक्षा प्राप्त नहीं कर सके और ना ही कर सकते हैं। ऐसे बालकों के लिए दूरस्थ शिक्षा किन के लिए है? ऐसे बालकों के लिए है जो किन्हीं कारणों से विद्यालय नहीं जा सके, इस जो है अपने उनके गांव में स्कूल नहीं था, उनके पास पड़ोस में स्कूल नहीं था, या स्कूल जाने के लिए नदी नाले फांद के जाने पड़ते थे, या जो जो बालक तो थे ही प्रौढ़ हो गए धीरे धीरे लेकिन शिक्षा नहीं प्राप्त कर पाए, तो उनके लिए जो है ये शिक्षा है, एक वरदान का काम करती है। नियमित रूप से औपचारिक शिक्षा बेचारे प्राप्त नहीं कर सकते। दूसरे शब्दों में कहें तो चलिए, हाँ, दूसरे शब्दों में अगर कहें तो इस शिक्षा का संबंध शिक्षा को उन व्यक्तियों के द्वार पर पहुंचाना है। किन व्यक्तियों के द्वार पर? जो किन्हीं विशेष कारणों से औपचारिक शिक्षा का लाभ प्राप्त करने से वंचित रह जाते हैं या प्राप्त करने में असमर्थ हैं। ठीक है, लगभग पॉइंट दोनों सेम लिखे हुए हैं। ठीक है, लेकिन आप इतना पढ़ लीजिए, ऐसे अगर लिखेंगे आप तो बहुत बेहतरीन मार्क्स आपको मिलेंगे। और ज़्यादा दिक्कत भी नहीं होगी आपको, लर्न करने में दिक्कत नहीं होगी। जैक फॉकस क्या कहते हैं कि दूरस्थ शिक्षा अधिगम विधि की कुछ ऐसी विशेषताओं को प्रकट, my dear friends, अगर आप दूरस्थ शिक्षा पढ़ रहे हैं, जैसे कोई भी टॉपिक पढ़िए तो उसकी दो परिभाषाएं जरूर रट करके जाइएगा, दो परिभाषाएं जरूर याद करके जाइएगा। परिभाषाएं लिखेंगे तो बहुत अच्छा कर पाएंगे आप, बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। दूरस्थ शिक्षा अधिगम विधि की कुछ ऐसी विशेषताओं को प्रकट करती है जो शिक्षा संस्थाओं की अधिगम विधि से भिन्न है या अलग है। ठीक है, वहीं पर मॉलकम एडिसेसिया के अनुसार, एडिसेसिया है यहाँ पे, सीसिया नहीं है, एडिसेसिया, सेसिया के अनुसार दूरस्थ शिक्षा का अभिप्राय है, यानी दूरस्थ शिक्षा का मतलब है सीखने और सिखाने की वह प्रक्रिया जिसमें स्थान और समय के आयाम सीखने और सिखाने के मध्य हस्तक्षेप नहीं करते हैं, यानी सीखने सिखाने के बीच में जो स्थान और समय है वो आता ही नहीं। यानी कि मैंने क्लास आपको प्रोवाइड करा दी, आप चाहें आप इसको एक घंटे बाद देखो, दो घंटे बाद देखो, चार दिन बाद देखो, किसी भी समय देखो, कोई इसमें इंटरफेयर नहीं है, समय और स्थान इसमें हस्तक्षेप नहीं करता है ना। चलिए अब जानते हैं दूरस्थ शिक्षा की विशेषताएं क्या-क्या हैं। चलिए देखिए एक सेकंड, हाँ, दूरस्थ शिक्षा की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं जानते हैं इनकी विशेषताएं। ठीक है, पहला है शिक्षक एवं शिक्षार्थी का अलग-अलग होना। दूरस्थ शिक्षा की पहली विशेषता है शिक्षक एवं शिक्षार्थी का अलग-अलग होना। हम इसमें क्या लिख सकते हैं, इसमें हम लिख सकते हैं कि इस प्रकार की शिक्षा की जो, अ, इसका जो सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है वो यह है कि शिक्षक और छात्र का एक दूसरे से दूर होना। शिक्षक कहीं होता है, छात्र कहीं होता है, लेकिन फिर भी उनके बीच शिक्षण, शिक्षण, अ, और पठन पाठन की क्रिया निरंतर चलती रहती है। ठीक है, दूरवर्ती शिक्षा की यही विशेषता इसे परंपरागत शिक्षा से अलग करती है। नेक्स्ट पॉइंट है तकनीकी माध्यमों का प्रयोग। भाई तकनीकी माध्यमों का प्रयोग है आजकल, है ना, जैसे, अ, श्रव्य दृश्य सामग्री हो गई। श्रव्य दृश्य सामग्री में कौन सा आ जाएगा, टीवी आ जाएगा आपका, है ना, रेडियो, दूरदर्शन, टेलीफोन, कंप्यूटर, ये सब क्या है, तकनीकी माध्यम है। ठीक है, इन सब का यूज इसमें किया जाता है। द्विमार्गी संप्रेषण, दूरवर्ती शिक्षा में द्विमार्गी, यहाँ पे दी नहीं दुई होना चाहिए, दुई, दुई ऐसे लिखते हैं, ऐसे करके, है ना, द्विमार्गी, टू वे कम्युनिकेशन जिसको कहते हैं। दूरवर्ती शिक्षा में द्विमार्गी संप्रेषण होता है क्योंकि इसके अंतर्गत छात्र उत्तर पत्रकों और जो है अन्य माध्यमों से उत्तर देने में सक्षम होता है। इस प्रकार उसे पृष्ठपोषण भी प्राप्त होता है और शिक्षार्थी अपनी शिक्षण संस्था से अनेक माध्यमों से संपर्क भी रख सकता है। चलिए नेक्स्ट है शिक्षार्थी का अपने समूह के सदस्यों से अलगाव।
भाई दूरवर्ती शिक्षा व्यवस्था में छात्रों की अच्छी संख्या होने के बावजूद वे अपने साथियों से आमने सामने संपर्क में नहीं होते हैं। हम आप लोग टोटल चौंतीस हजार लोग जुड़े हुए हैं, लेकिन कोई किसी के सामने नहीं बैठा है, कोई किसी को देख नहीं रहा है, है ना, एक दूसरे से अलग हैं, हैं सारे बीएड में, लेकिन सब एक दूसरे से अलग हैं, है ना। और इस दृष्टि से यह एक अत्यंत ही व्यक्तिक शिक्षण व्यवस्था है। यद्यपि इसमें भी अध्ययन समूहों का निर्माण किया जा सकता है और संपर्क कार्यक्रम के रूप में होता भी है, किंतु यह आवश्यक नहीं होता है, है ना। और छात्र स्वयं अध्ययन हेतु पूर्णतया स्वतंत्र होते हैं इसमें। उसके बाद फिफ्थ वन है औद्योगिकरण, इंडस्ट्रियलाइजेशन, है ना। दूरवर्ती शिक्षा हमारी आधुनिक आवश्यकताओं की एक विशिष्ट पूर्ति है। आधुनिक औद्योगिक समाज के विकास ने जहां एक और क्या कहें उसको जो है आवश्यकताओं की, आवश्यकताओं को जन्म दिया है, वहीं दूसरी ओर इसने शिक्षा की विशिष्ट आवश्यकता की पूर्ति के लिए ऐसी तकनीक के विकास में भी सफलता प्राप्त की है जिससे उपयुक्त शैक्षिक व्यवस्था का निर्माण किया जा सके, है ना। दूरवर्ती शिक्षा की एक प्रमुख विशेषता औद्योगिक समाज का होना है, अर्थात यह शिक्षा एक तरह का विशिष्ट औद्योगिक विकास भी है। चलिए बहुत डिस्कशन हो गया। सिक्स वन है, थोड़ा फास्ट चलते हैं। सिक्स वन क्या है? सिक्स वन कहता है कि शिक्षक शिक्षार्थी का प्रत्यक्ष और व्यक्तिगत संबंध नहीं होता है। अभी बताया आपको, है ना, गुरु शिष्य परंपरा इसमें होती नहीं है, ठीक है। दूरस्थ शिक्षा में अधिगम सामग्री का प्रसारण रेडियो, टीवी, कैमरे, फिल्म आदि के माध्यम से होता है। मुद्रित सामग्री प्रेषण हेतु डाक का सहारा लिया जाता है। शिक्षक शिक्षण सामग्री को संपोषित करता है। और नेक्स्ट क्या है? दूरस्थ शिक्षा अधिगम केंद्रित शिक्षा है। दूरस्थ शिक्षा कैसी शिक्षा है? अधिगम केंद्रित, जिसमें छात्रों को अपनी गति के अनुसार अधिगम का अवसर प्राप्त होता है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखिए, यह सीखने और सिखाने की ऐसी प्रणाली है जो निश्चित और स्थिर पाठ्यवस्तु, समय, शिक्षण विधियों और आमने सामने बैठकर पढ़ने पढ़ाने के बंधन से मुक्त रहती है। आमने सामने पढ़ने बैठने का कोई बंधन ही नहीं है, कोई जो है जरूरी नहीं है क्योंकि सामने बैठ करके पढ़ो, है ना। और समय, समय की भी कोई पाबंदी नहीं है, ठीक है। दूरस्थ शिक्षा प्रणाली में छात्र के अवकाश काल का सदुपयोग होता है, और क्योंकि इसमें कोई समय सारणी और उपस्थिति का बंधन होता ही नहीं है, चाहे पढ़ने आओ या मत आओ। इसमें ज्ञान ऊपर से थोपा नहीं जाता है, बल्कि छात्र अपनी इच्छा अनुसार आंतरिक प्रेरणा से अध्ययन करते हैं। जैसे अभी प्रेजेंट टाइम में बच्चे बहुत कम क्लास अटेंड कर रहे हैं, ठीक है, और वैसे जैसे जैसे एग्जाम नज़दीक आता जाएगा वैसे वैसे बच्चे कंटिन्यू पढ़ते जाएंगे, है ना। अभी दबाव नहीं है, प्रेशर नहीं है, जैसे जैसे एग्जाम आएगा वैसे वैसे सब दौड़ते चले आएंगे। चलिए, ये थी आज तक की क्लास। My dear friends, आपसे रिक्वेस्ट है, इतनी मेहनत के बावजूद अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करके जाइएगा, ठीक है।
और आपको पता ही है मैं हूं S.P. Singh. इसी प्रकार से B.Ed की क्लासेस पाने के लिए आप अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले हर क्लास की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आप किसी भी यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हो, अपना जो टॉपिक हो पढ़ने के लिए वो कमेंट बॉक्स में छोड़िए, मैं वो टॉपिक आपके लिए लेकर के आऊँगा। इससे पहले वाली जो क्लासेस हो चुकी हैं उनको अगर आपने नहीं देखा है तो उनको देख लीजिए, आपको और बेहतर समझ में आएगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।